इस जी ट्वेंटी सम्मिट समाप्थुब इस जी ट्वेंटी सम्मिट के दौरान जो मोदी जी का एक्ट था, एक्षन था, जो वोर्ड्स थे, जो स्पीचेज थे, उसे ले करके आपके सामने आया हूँ और साथ-साथ मैं ये भी दिखाता चलूँगा, जो मोदी जी का जो इनसाइट है, जो इनर थाट है, जो आदर्स है, जो एडिलोजी है, जो उनका करेक्टर है, इनसाइट करेक्टर है, उसको देखने भी कोसित करेंगे साथ-साथ, आप चैनल को लाइक, शेर, कर लिजे, उस बिल आइकन को प्रेस कर दीजे, और अपनी परतिक्रिया जरूर दीजे, आपको लगेगा कि जो कुछ मैं दिखा रहा हूं, उससे जो मोदी जी को का जो दूसरा चेहरा दिखा रहा हूं, क्या रिलेशन है, अब रिलेशन खुदी ते कीजे न, को कि किसी काल विशेज खंड में मोदी जी ने ऐसा कहा, और आज मोदी जी जी एसा कर रहे हैं, तो चली शुरू करते हैं, आपसी विश्वास पर आए, इस संकट पर भी विजय प्राप्त कर सकते हैं, अगर कोई हिंदू इसलाम के खिलाफ है, तो वो हिंदू नहीं है, कोई भी हिंदू जो इसलाम के खिलाफ है वो हिंदू नहीं है मोदी जी बोल रहे हैं 2005 में बोल रहे हैं कोई भी हिंदू जो इसलाम के खिलाफ है वो हिंदू नहीं है क्यों नहीं सुनी थी ये हम सब ने पहले हम सब तक ये बायट नहीं आई थी भाई एक बर आउ व सुलिए मैं इसलाम एक बीचार धारा के खिलाव नहीं हूँ you are not against Islam not at all और कोई भी हे अगर कोई हिंदू इसलाम के खिलाव है 또 हिंदू नहीं है और इसलाम झू है वो सिर्फ आवाद के अवादत करता है बोन बीध है वो काफिर है काफिर वाजिवे कतल है उसकी औरते माले गनिमत है इस समय जिस स्थान पर हम एकत्रिक है यहां से कुछी किमेमेटर के फासले को है लगभग धारी हजार साल पुराना एक स्थम्प लगा हुआ है इस स्थम्प पर प्राक्रित भाषा में लिखा है हेवं लोक्त साथ हित मुखेती अथर यम नातिजु हेवं अर्था मानवता का कल्यान और सुख सदेव सुनिश्चित किया जा है दाने हजार साल पहले भारत की भूमी ने यह संदेश पूरे विश्व को दिया भारत के मुसल्मान भाई बैनों को भी यह समझना होगा कि कौन से राजनितिक दल उन्हें भड़का करके उनका फाइदा लेने के लिए उनको बरबात कर हमारे जो पस्मंदा मुसल्मान भाई बैन है उनका तो जीना भी मुश्किल करके रखा हुआ है वो तो तबाह हो गए उनको कोई फाइदा नहीं मिला है उनके ही धर्म के एक भरग ने पस्मंदा मुसल्मानों का इतना सोचन किया है लेकिन इसको उपर कभी देश में चर्चा नहीं हुई मोदी जी पश्मंदा मुसल्मानों के लिए योजनाय बना के ला रहे हैं पश्मंदा मुसल्मान की बात क्यों करते हैं वो सिधा मुसल्मानों की बात क्यों नहीं करते मतलब यह डिफ्रेंटियेट क्यों उन्होंने जितने भी फूट सोल्जर्स हैं जो भी पथर बाजी कर जो भी आगजानी कर रहे हैं, जो भी अलाह उपर के नारे लगा कर रहे हैं, सर्तन से जुदा कर रहे हैं, वो क्या पस्मन्दा मुसल्मान नहीं हैं, ये कोन कहेगा? And it reminds us that when we think of the 99 names of Allah, none stands for force and violence. मोदी जी की सुन लो, मेवात में दया चल रहा है, करना चल रहा है, हिंता नहीं चल रही है, शांदी चल रहा है. Food, fuel और fertilizer का management हो, terrorism और cyber security हो, health, energy और water security हो, वर्तमान के साथ ही आने वाली पीजियों के लिए हमें इन चुनवतियों के ठोज समाधान के तरफ बढ़नाई होगा. गौवख्त अलग है, गौवसेवक अलग है, गौवसेवक अलग है, अरे इससे ज्यादा कोई बबल गम ठूक विकता है? जो गौवख्त हो गौवसेवक नहीं है, गौवसेवक नहीं है, क्या? मैंने देखा है कि कुछ लोग जो पूरी रात एंटी सोचल एक्टिविटी करते हैं, कुछ लोग, लेकिन दिन में गवरक्षक का चोला पहन लेते हैं, मैं राज्य सरकारों को अनुरोद करता हूँ, कि ऐसे जो स्वयम से भी निकले हैं, अपने आपको बड़ा गवरक्षक मानते हैं, उनका जारा डोजियर तियार करो, सतर असी प्रसेंट ऐसे निकलेंगे, जो ऐसे गोरक धंदे करते हैं, जो समाज स्विकार नहीं करता हैं, लेकिन अपनी उस बड़ाईयों को उसे बचने के लिए यह गवरक्षक का चोला पहन करके निकलते हैं, फ्रेंक्स, भारत की G20 प्रसेडेंसी, देश के भीतर और देश के बाहर, इंकलूजन का सबका साथ का प्रतिक बन गई है, दिल्ली में बैटी हुई सरकार का सपना है कि हम हिंदुस्तान में पिंक रिवोलुशन करेंगे, और पूरे विश्म में मास मतन का एक्सपोर्ड का बिजिनेस करेंगे, और इस वर्स भारत सरकार ने गोशित किया है, स्वयम भारत सरकार ने गोशित किया है कि पूरे विश्व में बीफ एक्सपोर्ट में हिंदुस्तान नमबर बन है। मैं देखोंगा, इन दिनों स्थिती गंबीर होती गई। उस समय हो सकता है शुरू में, मेरे पास डीटेल नहीं है, उस समय हो सकता है कि हमारे पास दूद नद देने वाले परश्वों के संख्या एक्सेस हुई हो, उसमसे एक विचार बना हो। आजे कि नहीं अच्छा तुम ब्राह्मन हो, हमको दलित मानते थे और हमारी मा को पानी नहीं भरने देते थे और वो आदमी, मतलब ऐसी कई बाते उन्होंने कई हुए हैं, जो मैंने आपको भी नहीं दिखाया है, अच्छा मुर्थियों में, पत्थ्रों में क्या इंक्रेडिबूल हिंडिया है, ऐसी बाते कई हैं, मेरे पाते स्टॉक में हैं, उनके बासन है, निकाल निकाल के रखके हुए हैं, इसलिए कि जो हमारे लोग हिंदू है, शनातनी है, बटवारे के बाद के बात के बारत को प्रेश्र मांट करते हैं कि उनको आट और तो हिंदूं परा चलेगा कि लोगों का प्रमी जब फटा चलेगा कि लोगों का भ्रम दूर रहा है तो फटा-फट साइज कुछ बहतर भी कर डाले ने तो कोई विकल्प निकल के आएगा फिर देखेंगे संकर्स जारी रहेगा चलिए चैनल को लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए उस भी लाइगन को प्रेस कर दीजिए आपको नोटिफिकेश ने मिलता रहेगा तो जैसिया राम हर्यूब